सभी का आपका अपने यूट्यूब चैनल ITI daily job update पर। गाइस आपको पता है कि मैं हमारे चैनल पर हर रोज ITI पास आउट छात्रों के लिए दो से तीन वीडियो ITI से निकलने वाली सभी प्रकार की गवर्नमेंट वैकेंसीज की लेकर आता हूं, जिसमें हम बात करते हैं ITI से निकलने वाली सभी सरकारी भर्तियां, साथ ही सरकारी विभागों से निकलने वाली ITI के लिए अप्रेंटिस भर्तियों की। आज हम बात करने वाले हैं ITI पास आउट छात्रों के लिए रिक्वायरमेंट जारी की गई है, जिसमें ITI साथ ही डिप्लोमा जिन छात्रों ने पॉलिटेक्निक किया हुआ है वो भी and B and B tech candidate जो हैं वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, इस आ, इसका फॉर्म जो है अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर ITI पास आउट छात्रों की मैं सिंपली बात करता हूँ। हमेशा हमारा चैनल जो है ITI पास आउट छात्रों को ही डेडिकेटेड चैनल है गाइस, जिसमें हम बात करते हैं आ, तो मैं ITI की पोस्ट बताऊँगा। टोटल यहाँ पर जो पोस्ट है ITI डिप्लोमा एंड बीटेक के लिए दो सौ चौरासी पोस्ट पर रिक्वायरमेंट है। ITI पास आउट छात्रों को बाईस हज़ार रुपये तथा अलग अलग पोस्ट पर अलग अलग सैलरी यहाँ पर मिलने वाली है। इसके लिए अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है सत्ताईस तीन दो हज़ार तेईस यानी कि सत्ताईस मार्च दो हज़ार तेईस रखी गई है। और ये जो भर्ती है पूरी तरह से कॉन्ट्रेक्चुअल भर्ती आप लोगों की रहने वाली है, यानी कि ये एक टेम्परेरी जॉब है, लेकिन आपको यहाँ पर आपके बिहेवियर, आपके वर्क परफॉर्मेंस के आधार पर लॉन्ग टाइम तक रखा जा सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकर चलता हूँ इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। गाइस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज जाकर सब्सक्राइब करना। वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। साथ ही अगर आपने अब तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक है गाइस नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाकर उसे ज्वाइन कर लो ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सकेगी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करना। सो गाइस देखिएगा, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे 9 मार्च 2023 को नोटिफिकेशन जारी किया गया है। बेसिल की तरफ से आप लोग जानते होंगे मिनी रत्न कंपनी है भारत सरकार की, broadcast engineering consultants India limited की तरफ से रिक्वायरमेंट जारी की गई है। वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट जो है दो सौ चौरासी पोस्ट यहाँ पर टोटल हैं, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पर बात करेंगे आगे, हम यहाँ पर देखते हैं गाइज इन्होंने कहीं पर भी पोस्ट नहीं बताई है इसमें कि कितनी पोस्टों पर रिक्वायरमेंट है। आई होप सो कि वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट जो है दो सौ चौरासी यहाँ पर हो सकता है, दो सौ चौरासी पदों पर ही रिक्वायरमेंट मुझे जहाँ तक लगता है होंगी, बिकॉज पूरे नोटिफिकेशन में कहीं पर भी इन्होंने नहीं बताया है। और जस्ट मेरा भी अभी ही इस पर ध्यान गया है कि वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट दो सौ चौरासी यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ये पोस्ट जब मैंने नोटिफिकेशन देखा तुरंत ही इसके लिए थंबनेल बना लिया है। और जहाँ तक है ये पोस्ट ही होंगी। सबसे पहली पोस्ट की हम बात करते हैं टेक्नीशियन लैब इंस्ट्रूमेंटेशन की। इसमें ITI electrical and electronics से अगर आप लोगों ने किया हुआ है, साथ ही आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस है इलेक्ट्रिकल या इंस्ट्रूमेंटेशन में, इंस्ट्रूमेंटेशन की जो लैब होती है उसमें, तो आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे अप्लाई करने के लिए। अट्ठाईस साल यहाँ पर एज लिमिट रखी गई है और ITI पास आउट छात्रों को यहाँ पर बाईस हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी मिलने वाली है, याद रखिएगा। इसके लिए experience detail and skill set required यहाँ पर बताया है। इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, मैं आप लोगों को फिर से क्लियर कर दूंगा इसके बाद, या तो इसके बाद शॉर्ट अपलोड कर दूंगा या वीडियो अपलोड कर दूंगा, उसमें मैं चेक करूंगा कि पोस्ट यहाँ पर दो सौ चौरासी है या फिर पोस्ट कम रखी गई है या क्या इनका पूरा है। बाकी उन्होंने कहीं पर भी यहाँ पर पोस्ट की बात नहीं की है। यहाँ पर एक लिखा है, इसका भी सीरियल नंबर है ये, ठीक है, कहीं भी पोस्ट नहीं बताई है। मस्ट है वो बेसिक Basic knowledge about electrical instruments की आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए guys. Must know how to operate multimeter, जो मल्टीमीटर होता है ITI इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स से किया हुआ है तो आप इसको आराम से जानते होंगे। ओसिलोस्कोप जो होता है and be good at soldering, soldering technique आप लोगों को आना चाहिए, सोल्डरिंग आयरन जो होता है उसको चलाना आना चाहिए। एंड अदर नेसेसरी टूल जो होते हैं रिपेयर एंड मेंटेनेंस के इक्विपमेंट्स, केबल और सेंसर को ठीक करने के लिए, जैसे कि सोल्डरिंग आयरन हो गया, मल्टीमीटर की जानकारी आपको होना चाहिए, ये सब आपको चलाना आना चाहिए। दो साल का एक्सपीरियंस इन्होंने बेसिकली यहाँ पर मांगा है। Must identify the necessary sensor and equipments easily आप लोग पहचान सकते हैं। वहाँ पर आप लोगों से हो सकता है इंटरव्यू में सामने आपके सामने इक्विपमेंट रख दे और उनसे बोला जाए कि वर्नियर कैलिपर उठाओ, मल्टीमीटर उठाओ, या आप लोगों को कोई भी वीट सेतु है तो वो उठाने को बोल सकते हैं, तो आप उसको आराम से जानना चाहिए। Must be open to learn new software use equipment आप लोगों को आना चाहिए। Providing technical support when necessary, आवश्यकता होने पर टेक्निकल सपोर्ट आप दे सकें। इसके बाद डिजायर स्किल जो यहाँ पर बताया है, good at communication skill and should be able to deal with customers while working on site and with with them, यानी कि आप लोगों को कस्टमर के साथ अच्छी बात करना, should be able to deal, अच्छी डील करना आप लोगों को आना चाहिए। Working on site and with them, उनके साथ कार्य करते समय। इसके बाद यहाँ पर अगली जो रिक्वायरमेंट है मैकेनिकल, मैकेनिकल में है डिप्लोमा से, इसमें ऑटो इंजीनियरिंग की रिक्वायरमेंट है, पाँच साल का एक्सपीरियंस इन्होंने मांगा है, तीस हज़ार रुपये सैलरी रखी है। टेक्निकल असिस्टेंट होमोलॉजिशन टेस्टिंग की रिक्वायरमेंट है, जिसमें आप लोगों के लिए यहाँ पर तीस साल एज लिमिट रखी है, पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा है। बी बीटेक के लिए भी यहाँ पर रिक्वायरमेंट है, जिसमें काफ़ी अच्छी सैलरी बयालीस हज़ार से छियालीस हज़ार रुपये तक पर मंथ वेतन यहाँ पर देने वाले हैं गाइस। बात करें जूनियर ऑफिसर की, यहाँ पर बयालीस हज़ार से छियालीस हज़ार वेतन मिलने वाला है। नेगोटिएबल यहाँ पर दिया हुआ है। Benefit during the tenure of contract, subside canteen, transportation facility आप लोगों को यहाँ पर मिलने वाली है। मेडिकल पॉलिसी पाँच लाख रुपए तक की आपको मिलने वाली है। एक्सटेंडल पॉलिसी दो लाख रुपए की आपको यहाँ पर मिलने वाली है। सिलेक्शन प्रोजेशन, सिलेक्शन प्रोसेस जो आप लोगों का रहने वाला है, selection will be made as prescribed norm and requirement of the job. No T A D, आप लोगों को इसमें कोई भी टी ए डी ए नहीं मिलने वाला है। Paid for attending the test और इंटरव्यू, आप जिस दिन टेस्ट एंड इंटरव्यू के लिए जाएंगे उस दिन आप लोगों को आना जाना रहना खाना कुछ भी नहीं मिलने वाला है, याद रखिएगा। इंटरव्यू और टेस्ट के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। Selection of the candidate will be, uh, will be done as under based on the initial screening process of applications and uh, supportive documents के साथ आपको जाना है। Only shortlisted candidate will be called for written test और पर्सनल इंटरव्यू के लिए उन्हीं को बुलाया जाएगा। पहले आपको अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर के वहाँ पर पहुँचना है गाइस, ठीक है। आगे दिया हुआ है candidate are advise to fill the basic application form जो है इसका नीचे दिया हुआ है, इसको आप लोगों को फॉर्म को फिल करना है। सत्ताईस तीन दो हज़ार तेईस से पहले पहले ये फॉर्म जो है मेल पर भेजना है आप लोगों को, याद रखिएगा। यहाँ पर दिया है applicants should ensure that duly signed copies of upload CV, यानी सीवी का मतलब क्या होता है, resume with duly filled application form. जो एप्लीकेशन फॉर्म आप फिल करेंगे उसके साथ विद ऑल सपोर्टिव डॉक्यूमेंट्स आपको उसके साथ लगाने हैं, जैसे कि दसवीं की मार्कशीट, बारहवीं की है तो बारहवीं की मार्कशीट, ITI की मार्कशीट, ITI का सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, लगाने के बाद आपको H R dot Bengaluru at BECIL dot com पर भेज देना है दिनांक 27 मार्च 2023 से पहले पहले। गाइस ये इतना ज़्यादा आप लोगों को क्लियरली मैं समझा रहा हूँ, इतना कोई भी आई होप मुझे लगता है नहीं समझाता होगा। याद रखिएगा, वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अभी से कर देना है। याद रखिए इस बात को। For any query candidate can call the to the landline number, जो लैंडलाइन नंबर यहाँ पर दिया है आप इस पर कॉल करके पूछ सकते हैं। And also can share their queries, आप लोग उसी मेल आईडी पर भेज सकते हैं। इनकी Official website का लिंक यहाँ पर दिया है W W W dot BECIL dot com. ये सौ परसेंट रियल जॉब अपडेट है गाइस, आप लोगों को जो है आ, किसी भी प्रकार से ये फेक जॉब अपडेट नहीं है, रियल वैकेंसी होने वाली है जिसमें हम बात करेंगे। नीचे फॉर्म है, इसका फॉर्म आप लोगों को फिल करना होगा, इसको डाउनलोड कर लेना है यहाँ से, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। पूरी डिटेल भरने के बाद सभी डॉक्यूमेंट्स इसमें लगाने हैं, अपना रिज्यूम अपडेटेड रिज्यूम यहाँ पर लगाना है। देन आपको H R dot Bengaluru at BECIL dot com पर भेजना है सत्ताईस मार्च से पहले पहले। आज के वीडियो में इतना ही गाइज, हम मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जॉब अपडेट के साथ। गाइज वीडियो चाहे आपको लेट मिले, लेकिन जिस दिन सरकारी vacancy ITI pass out छात्रों के लिए निकल कर आएगी उसी दिन आपको वीडियो देखने को मिल जाएंगी, चाहे दो वैकेंसी आए चाहे तीन वैकेंसी आए, याद रखिएगा। और इसके लिए थोड़ा सॉरी चाहूँगा, हो सकता है ये रिक्वायरमेंट ही हो, वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट दो सौ चौरासी इतनी पोस्टें ही हो, इसके लिए मैं श्योर नहीं हूँ, ठीक है, तो इसके लिए सॉरी चाहूँगा। हम मिलेंगे अगली वीडियो में एक नई जॉब अपडेट के साथ जो रहेगी ITI पास आउट छात्रों के लिए सरकारी भर्ती की। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लो गाइस। ITI पास आउट छात्रों के लिए सौ परसेंट रियल जॉब अपडेट मिलती है। वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना सभी बेरोजगार छात्रों तक, ताकि हर बेरोजगार छात्र को जॉब मिल सके। साथ ही अगर आपने अब तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाकर उसे ज्वाइन करो ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सकेगी। बाय बाय दोस्तों, लव you, take care, जय हिंद, जय भारत।